दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और परदेश में अमरीश पुरी न होते तो ये फिल्में किसी भी स्थिति में इतनी लोकप्रिय न होती। शाहरुख खान कभी शाहरुख खान न बन पाते अगर बाबूजी के रूप में अमरीश पुरी उन्हें तमाचे न मारते। हीरो लोगों में चार माया तो अमरीश पुरी से। mr इंडिया में मोगाम्बो का वर्जन न होता तो कोई अनिल कपूर के अदृश्य मसीहा पात्र को न देख पाता। घायल में बलवंत राय न बनते और घातक में काशी के बड़बड़ाने वाले बाबूजी बनकर गले में कुत्ते का पट्टा न पहनते तो सनी देओल को शायद दो बहुत ही औसत फिल्में मिलती। लेकिन अमरीश पुरी थे तो दोनों फिल्मों में अमरता मिल गई। जब तक सिनेमा है वे सब फिल्में याद की जाएंगी जिनमें अमरीश पुरी थे। तो आज हम इस वीडियो में आपको अमरीश पुरी और अमरीश पुरी के परिवार से जुड़ी कुछ रोचक बातें बताएंगे, उनके परिवार का इतिहास के बारे में बताएंगे। आपको ये भी बताएंगे कि ओम पुरी जी का अमरीश पुरी से क्या रिश्ता था, वो आखिर उनके किस नंबर के भाई थे। तो इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel beautiful Bollywood में। आपको बता दें कि अमरीश पुरी का परिवार पंजाब के नवांशहर से बिलोंग करता है। पिता थे सरदार निहाल सिंह पुरी और माता थी वेद कौर। अमरीश पांच भाई बहन थे, दो बड़े भाई, एक बड़ी बहन और एक छोटा भाई, कुल उनको मिलाकर पांच लोग हो गए। सबसे रोचक बात तो आपको ये बताते हैं कि पुराने ज़माने के, गुजरे ज़माने के मशहूर गायक और अभिनेता के एल सहगल अमरीश पुरी के कजिन ब्रदर थे। हाँ, आपको बता दें कि चमनपुरी अमरीश पुरी के सबसे बड़े भाई थे। चमनपुरी जी ने लगभग 175 फिल्मों में काम किया। 26 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को चमनपुरी जी का देहांत हो गया। अब बात करते हैं अमरीश पुरी के दूसरे बड़े भाई मदनपुरी की। मदनपुरी का जन्म 30 सितंबर 1915 को हुआ। दीवार, चोर मचाए शोर, रोटी कपड़ा और मकान जैसी फिल्मों में अपनी खलनायकी से डर पैदा करने वाले मदनपुरी 50 साल के फिल्मी कैरियर में 430 फिल्मों से भी ज़्यादा फिल्में की। चलिए अब बात करते हैं सरदार निहाल सिंह पुरी के तीसरे बेटे अमरीश पुरी की, जिन्होंने फिल्मी पर्दे पर खलनायकों की विधा को एक अलग स्तर तक पहुंचा दिया। लेकिन अपने कैरियर के इस मुकाम तक पहुंचने में इन्हें काफ़ी संघर्षों का सामना करना पड़ा। उम्र के जिस पड़ाव पर पहुंचने के बाद एक आम आदमी, एक आम इंसान अपने सपनों को समेट लेता है, उम्र के उसी पड़ाव पर अमरीश पुरी का पदार्पण फिल्मी पर्दे पर हुआ। जी हाँ, 40 साल की उम्र में अमरीश पुरी को फिल्मों में पहली बार अभिनय करने का मौका मिला। चलिए उनके जीवन के बारे में शुरुआत से जानते हैं। अमरीश पुरी का जन्म 22 जून 1932 को पंजाब के नवांसर शहर में हुआ था। बचपन में उनकी माँ अमरीश के काले रंग को लेकर परेशान रहती थी, क्योंकि उनके घर में कोई इतना काला था ही नहीं जितने अमरीश काली थे।
काले रंग के इसी एहसास की वजह से बचपन में अमरीश ढेर सारा दूध पीने लगे थे, सिर्फ इस उम्मीद से कि ऐसा करने से उनका रंग साफ हो जाएगा। अमरीश पुरी के पिता निहाल सिंह पुरी जी ने कभी ये नहीं चाहा कि उनका कोई बेटा फिल्मी दुनिया में आए, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्रीज को वो पाप का अड्डा मानते थे। उनका मानना था कि इस दुनिया में आने के बाद इंसान की नैतिकता का पतन हो जाता है। उनकी इस सोच की एक बड़ी वजह थी उनके भतीजे के एल सहगल साहब, जिनकी बड़ी कम उम्र में शराब शराब पीने के कारण, शराब के अतिवेशन के कारण उनका निधन हो जाता है। बावजूद इसके निहाल सिंह के दो बेटे फिल्मी दुनिया में आए, लेकिन अमरीश पुरी अपने बड़े भाइयों की तरह अपने पिता का दिल नहीं दुखाना चाहते थे। इसलिए अमरीश पुरी ने 14 साल की उम्र में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस को ज्वाइन कर लिया। अमरीश पुरी ने अपनी autobiography the act of life में लिखा है कि ऐसा करने से उनके आदर्श बहुत ऊंचे हो गए थे, उनकी विचारधाराएं बदल गई थी, इतनी बदल गईं कि फिल्मों में कदम रखने के विरुद्ध हो गए थे। वे संघ की गतिविधियों में रोजाना भाग लेने लगे। उनका व्यक्तित्व एक सैनिक के भांति अनुशासित हो गया था। लेकिन 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या के बाद अमरीश पुरी ने खुद को राष्ट्रीय सेवक संघ की सक्रिय भागीदारी से अलग कर लिया। इस राष्ट्रीय त्रासदी की दिल दहला देने वाली घटना ने न सिर्फ उन्हें स्तब्ध किया और तोड़ भी दिया, बल्कि उनकी सोच और दृष्टिकोण को इतना ज़्यादा बदल दिया कि जब वो कॉलेज पहुंचे तो न सिर्फ नाटकों में काम करने लगे, बल्कि गाना भी गाना शुरू कर दिया और यहीं से उनके मन में फिल्मों में काम करने की इच्छा जागृत हुई। वो भी इस सोच के साथ कि मुंबई जाते ही उन्हें बड़े-बड़े रोल मिल जाएंगे, क्योंकि उनका बड़ा भाई मदन पुरी आखिर इतने सालों से मुंबई में डेरा जो जमाए हुए हैं। उनका पहला पोर्टफोलियो बनवाया गया, लेकिन स्क्रीन टेस्ट में वे रिजेक्ट होते गए। उनके रंगरूप के कारण उन्हें अच्छी भूमिकाएं ऑफर नहीं की गई, जो कि अमरीश पुरी चाहते थे। पर अमरीश पुरी अपने बड़े भाई पर बोझ नहीं बनना चाहते थे। उन्होंने छोटी-मोटी नौकरियां करना शुरू कर दिया और कमीशन एजेंट बनकर कभी माचिस का नया ब्रांड बेचा तो कभी सरकारी दफ्तर में लिपिक की साधारण नौकरी महीने भर करने के बाद छोड़ दी। नौकरी के दौरान उनकी मुलाकात हुई उर्मिला जी से। दोनों ने शादी कर ली। उस समय अमरीश जी की उम्र मात्र 27 साल की थी। होते करते कुछ साल बीत गए और अमरीश पुरी का ध्यान अभिनय से हटकर घरेलू बातों में लग गया। लेकिन कहते हैं ना, किस्मत आपको अपने गंतव्य तक पहुंचाने के लिए कोई ना कोई रास्ता खोज ही लेती है। उस दौरान अमरीश पुरी की मुलाकात इब्राहिम अलका जी से हुई, जो कि उस वक्त के थिएटर का पर्याय माने जाते थे। 1961 में अमरीश पुरी ने अपने गुरु सत्यदेव दुबे के निर्देशन में पहला नाटक खेला। नाटक धर्मवीर भारती का लिखा था, अंधा युग, जिसमें अमरीश पुरी ने धृतराष्ट्र की भूमिका निभाई।
इस तरह करीब एक दशक तक थिएटर की दुनिया में काम करने के बाद अमरीश पुरी ने हिंदी सिनेमा में साल 1970 में फ़िल्म प्रेम पुजारी से डेब्यू किया। खलनायक के तौर पर अमरीश पुरी जी ने सबसे पहले रेशमा और शेरा फ़िल्म में काम किया। हालाँकि हिंदी फ़िल्मों में आने से पहले उन्नीस सौ सड़सठ में अपनी पहली फ़िल्म सतंतु कोड चालू आहे में काम कर चुके थे। ये एक मराठी फ़िल्म थी। इसके बाद तो अमरीश पुरी की गरजती हुई आवाज़ और शानदार अभिनय का जादू पर्दे पर कुछ ऐसा चला कि उनकी मांग हॉलीवुड तक फ़िल्मों में होने लगी। Hollywood film Indiana Jones and the Temple of Doom में अमरीश पुरी ने अपनी बेहतरीन अभिनय से खूब सुर्खियाँ बटोरी। इस फ़िल्म के स्क्रीन टेस्ट के लिए हॉलीवुड के नामी निर्देशक स्टीवन स्पीलबर्ग को खुद इंडिया आना पड़ा। बॉलीवुड और हॉलीवुड के साथ साथ अमरीश साहब ने मराठी, कन्नड़, पंजाबी, मलयालम, तेलुगु, तमिल आदि जाने कितनी भाषाओं में काम किया। फ़िल्म मिस्टर इंडिया में मोगाम्बो के किरदार ने उन्हें गब्बर सिंह के समकक्ष लाकर खड़ा कर दिया। चूँकि अमजद खान की बाकी खलनायक भूमिकाएँ अमरीश पुरी की खलनायकी के आगे टिक नहीं पाईं, इसलिए उन्हें हिंदी फ़िल्मों में महानतम खलनायक होने का रुतबा हासिल हुआ। अमरीश पुरी जी ने अपने फिल्मी कैरियर में 400 से भी ज़्यादा बॉलीवुड फ़िल्मों में काम किया, जिनमें से उन्होंने एक आदर्श मजबूर पिता और आदर्श दोस्त से लेकर खलनायक तक के किरदारों में बेखूबी निभाया। 12 जनवरी 2005 को ये महान अभिनेता दुनिया को अलविदा कह गया, लेकिन आज भी जब टेलीविज़न पर जब अमरीश पुरी साहब के ठहाके गूंजते हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि ये महान अभिनेता इस दुनिया में नहीं है। अब बात कर लेते हैं अमरीश पुरी जी के परिवार के बारे में। उन्नीस सौ सत्तावन में अमरीश पुरी की शादी हुई थी उर्मिला दिवेकर से। इस शादी से उन्हें दो संतानें हुई, बेटा राजीव पुरी और बेटी नम्रता पुरी। अब चलिए बात कर लेते हैं अमरीश पुरी और ओमपुरी के बीच के संबंध की। अमरीश पुरी और ओमपुरी के बीच किसी भी तरह का कोई संबंध नहीं है। हालाँकि कई लोगों के मन में आज भी ये गलतफहमी रहती है कि ये दोनों सगे भाई हैं, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अमरीश पुरी और ओमपुरी हिंदी सिनेमा के दो दिग्गज एक्टर्स थे, जिन्हें सदियों तक याद रखा जाएगा। इन दोनों में आपस में बड़ा सामंजस्य था। जैसे कि ओमपुरी जी अमरीश पुरी जी की आवाज़ बड़ी आराम से, बड़ी विश्वसनीयता से निकालते थे। अमरीश पुरी और ओमपुरी में कोई रिश्ता नहीं था, उनमें आपस में कोई संबंध नहीं था, मगर आपस में प्यार बहुत था। 12 जनवरी 2005 में मुंबई के एक अस्पताल में अमरीश पुरी का कैंसर से निधन हो गया।
बॉलीवुड उनकी इस कमी को कभी नहीं भर पाएगा। अमरीश पुरी द्वारा किए गए न जाने कितने कैरेक्टर उनकी याद हमेशा हमें दिलाते रहेंगे। पर आपको बताना है कि आखिर उनके द्वारा किया हुआ सबसे फेवरेट कैरेक्टर कौन था, जो हमेशा अमरीश पुरी का नाम आते ही आपकी आंखों के सामने आ जाता हो। मैं आपके कमेंट्स का कमेंट बॉक्स में इंतजार करूंगा। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी पसंद आया हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। इस वीडियो को बनाने में मेरी की गई मेहनत को आपका एक लाइक सफल कर देता है। जय हिंद, जय भारत।